एक लड़की का भूत दीवार पर उल्टा चल रहा था और नीचे खड़ी Melina तलवार लेकर उस पर वार कर देती है, जिससे वो भूत जख्मी हो जाता है। लेकिन अपनी पावर्स के कारण वो जल्दी खुद को ठीक कर लेती है और कहानी फ्लैशबैक में चली जाती है। Melina और उसका हस्बैंड बहुत खुश दिखाई देते हैं क्योंकि दोनों ट्विन बेबीज एक्सपेक्ट कर रहे थे। Melina का हस्बैंड डैनियल जब ऑफिस जाने लगता है तब उसे पीछे से चीखों की आवाज़ आती है और वो देखता है कि Melina दर्द में थी। वो उसे जल्दी से हॉस्पिटल लेकर जाता है और दोनों के प्रीमेच्योर बेबीज होते हैं, जिनमें से उनकी एक बेटी बच नहीं पाती। इसके कारण Melina बहुत दुखी होती है, पर उसका हस्बैंड उसे समझाने की कोशिश करता है कि जो बेटी ज़िंदा है उसके लिए उन्हें खुश रहना चाहिए। वो अपनी बेटे को हॉस्पिटल से घर ले आते हैं और उसका नाम Flora रखते हैं। इसके बाद कहानी पाँच साल आगे बढ़ती है और Flora का जन्मदिन आता है। Melina और डैनियल Flora के लिए केक लेकर आते हैं और उसे कैंडल बुझाने को कहते हैं। Flora केक के पास खड़ी रहती है और बस उसे देखती रहती है। तभी तेज़ हवा आने से केक की कैंडल और घर की बाकी कैंडल्स बुझ जाती हैं और Flora बिना कुछ इंटरेस्ट दिखाए जाकर खेलने लग जाती है। दरअसल Flora ने बचपन से ना कुछ बोला था और ना ही हंसती थी, जिससे Melina और डैनियल बहुत दुखी थे। वो बहुत डॉक्टर्स को दिखा चुके थे पर कोई फ़र्क नहीं पड़ा था। एक रात जब Melina सो रही होती है तो उसे लगता है कि कोई बच्चा उसके ऊपर था और तभी किसी लड़के का भूत बच्चे को अपने पास खींच लेता है, जिससे वो डर कर उठ जाती है और डैनियल भी उठ जाता है। तभी Melina और डैनियल को कमरे से Flora की आवाज़ आती है, पर जब वो जाकर उसके कमरे में देखते हैं तो Flora सो रही होती है और वो नोटिस करते हैं कि कमरे का दरवाज़ा खुला था। डैनियल वो दरवाज़ा बंद कर देता है, लेकिन दरवाज़ा फिर से खुल जाता है, जिससे दोनों डर जाते हैं और Flora को अपने कमरे में ही सुला लेते हैं। रात को Flora उठकर बाथरूम के सामने जाकर खड़ी हो जाती है, जिससे Melina को लगता है कि शायद वो बाथरूम जाना चाहती है। बाथरूम में टिश्यू पेपर ना होने के कारण जब वो उसे लेने जाती है तब बाथरूम का दरवाज़ा ज़ोर से बंद हो जाता है। Melina दरवाज़ा खोलने की बहुत कोशिश करती है, लेकिन कुछ देर बाद दरवाज़ा अपने आप खुल जाता है और Flora शीशे की तरफ इशारा करती है, जहाँ लिखा होता है एवरीवन will die. पीछे से डैनियल भी वहाँ आ जाता है, लेकिन जब Melina उसे शीशे की तरफ देखने को कहती है तो वहाँ कुछ नहीं लिखा होता और Melina को लगता है कि ये सब उसका भ्रम था। एक दिन घर की मेड को Flora से किसी से बातें करने की आवाज़ें सुनाई देती है। जब वो रूम में देखती है तो वहाँ कोई नहीं था।
फिर वो मेड Flora को नीचे जाने को कहती है और हम देखते हैं कि Flora एक सफ़ेद कपड़ों में किसी लड़की के साथ नीचे जा रही थी। डैनियल Melina को साइकेट्रिस्ट के पास लेके जाता है, जहां Melina उसे अपने सारे एक्सपीरियंसेस बताती है। साइकेट्रिस्ट उसे कहता है कि बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेने के कारण ये सब हो रहा था और उसे जल्दी ट्रीटमेंट शुरू करनी चाहिए, पर Melina ट्रीटमेंट लेने से मना कर देती है और जब वो घर पर आती है तो वो भूत उसे फिर से दिखाई देता है, लेकिन डैनियल को फिर से कुछ नहीं दिखता। फिर उसी रात को मेड Flora से कमरे में जाने की बात करती है और तभी पूरे घर की लाइट्स बंद हो जाती हैं। डैनियल जब चेक करने जाता है तब Melina Flora के कमरे में जाती है और देखती है कि Flora अपने बेड पर सो रही थी और उसके पीछे मेड खड़ी थी जो उस पर अटैक कर देती है और उसका गला दबाने की कोशिश करती है। डैनियल को कुछ आवाज़ें सुनाई देती है और जब वो जाकर देखता है तो उसकी मेड वहाँ पर गिरी पड़ी थी। वो जल्दी से Melina के पास जाता है और तब Melina ज़ोर ज़ोर से चिल्ला रही थी और वो डैनियल को बताती है कि मेड ने उसे मारने की कोशिश की, जिस पर डैनियल उसे बताता है कि मेड ऊपर से गिरने के कारण मर चुकी थी, जिससे दोनों बहुत शॉक्ड और दुखी भी थे। कुछ वक्त बाद इन सबसे मन हटाने के लिए पूरी फैमिली वेकेशंस पर जाती है। रास्ते में डैनियल को Melina की बहन का फ़ोन आता है, जिस पे डैनियल उसे अपने घर कुछ दिन आने को कहता है ताकि Melina का मन बहल जाए। वेकेशन में सब खुश दिखते हैं सिवाय Flora के, जो हमेशा की तरह चुपचाप रहती है। एक बार वो घूमने गए होते हैं और तभी Flora वहाँ से गायब हो जाती है। डैनियल जब उसे ढूंढने जाता है तो वहाँ उसे Bianca दिखती है, जो कि उसकी एक्स गर्लफ्रेंड थी। दोनों की एंगेजमेंट भी हो गई थी, पर क्योंकि डैनियल के घर वालों को Bianca बिल्कुल पसंद नहीं थी, इसीलिए दोनों की शादी नहीं हो पाई। डैनियल Bianca से पूछता है कि वो इतने साल कहाँ पर थी, पर Bianca इसका कोई जवाब नहीं देती। Melina को Flora मिल जाती है और वो उसे लेकर उनके पास आ जाती है। सरप्राइजिंगली Flora Bianca को पसंद करती थी और उसके साथ खेलने लगती है, जिससे उसके माता-पिता बहुत शॉक्ड हो जाते हैं। Flora Bianca को अपने साथ चलने को कहती है और सब इकट्ठे ब्रेकफास्ट करने लग जाते हैं, जहां पहली बार Flora बात करती है। वो अपने पिता को पहली बार डैड कह के बुलाती है, जिससे डैनियल और Melina बहुत खुश होते हैं। सब रात को हाइड एंड सीक खेल रहे होते हैं और फिर से Melina को वही भूत दिखता है, लेकिन हमेशा की तरह किसी और को कुछ नहीं दिखाई देता। ट्रिप खत्म होने पे Flora की जिद करने पे डैनियल और मेलिसा Bianca को अपने घर ले आते हैं। अब डैनियल को Bianca पर शक होने लगा था। Bianca डैनियल से कहती है कि अगर उनकी शादी हो गई होती तो जो Melina का है वो सब कुछ उसका होता।
इसीलिए जब Melina की बहन उनके घर आती है तो वो उसे सब पे निगरानी रखने को कहता है। रात को Melina की बहन को कुछ जलने की बदबू आती है, जो कि Bianca के कमरे से आ रही थी। जब वो वहाँ जाकर देखती है तो Bianca की गर्दन उल्टी होती है। वो डर के Melina को वहाँ लाती है, लेकिन उसके वहाँ आने पर Bianca अपने असली रूप में आ जाती है। एक दिन डैनियल को एक पुरानी किताब मिलती है जिस पे black magic के सीक्रेट्स लिखे थे। वहाँ पर एक black magic के बारे में लिखा होता है जो उन लोगों पे किया जाता है जिन्होंने आपके साथ बुरा किया हो, और इस मैजिक को करने के लिए एक मरे हुए बच्चे की ज़रूरत थी और मैजिक करने वाला अपनी जान दे देता है, जिसके बाद पाँच साल बाद वो इंसान की बॉडी में आ सकता था और इस इंसान के साथ उस बॉडी में बुरी आत्माएं भी रहती थी। ये पढ़कर डैनियल जहां अपनी बेटी को बरी किया होता है वहां चले जाता है। खोदने पर उसे पता चलता है कि वहां कोई नहीं था। अब उसका शक यकीन में बदल चुका था कि ये सब Bianca का ही किया हुआ था। वो घर पर फ़ोन लगाता है पर Melina फ़ोन नहीं उठाती। Melina की बहन बहुत डरी होती है। वो Flora के कमरे में जाती है जो Bianca के भूत के साथ खेल रही होती है। वो वीडियो बनाने लगती है ताकि सब उसकी बात पर विश्वास कर सकें, लेकिन तभी डैनियल का फ़ोन उसे आ जाता है और Bianca उसे देख लेती है और उसे मार देती है। Melina जब उठती है तो साथ में सो रही Flora को उठाती है। Flora अभी पूरी तरह से पोजेस थी और इसी कारण वो Melina पर बुरी तरह से अटैक कर देती है। किसी तरह से बचकर Melina बाहर आ जाती है और बाहर अपनी मरी हुई बहन को देखती है और तभी Bianca का भूत दीवार पर चढ़ने लगता है। Melina इस वक्त बहुत डर चुकी, वो उससे बचने की कोशिश करती है और एक तलवार देखती है जिसे उठाकर उस पर वार कर देती है, जिससे वो जख्मी हो जाती है, लेकिन कुछ ही सेकंड्स बाद वो फिर से ठीक हो जाती है। वो उसे हार्म करने वाली होती है, लेकिन तभी डैनियल वहाँ आ जाता है। वो Bianca पर काफ़ी वार करता है और Melina को बचा लेता है। अब Bianca उन्हें सारी सच्चाई बता देती है अपने मैजिक के बारे में। इसके साथ वो उन्हें ये भी बताती है कि जन्म के वक्त उन्होंने Flora को किसी और लड़की के साथ बदल दिया था, जिसके बाद दोनों कार की तरफ भागते हैं और अपनी जान बचाने की कोशिश करते हैं, लेकिन सामने Flora आ जाती है। Melina डैनियल को कहती है कि ये Flora नहीं थी बल्कि कोई भूत था। इतने में ही Flora उनकी कार में आ जाती है और डैनियल और Melina को मारने की कोशिश करती है, जिससे कार का बैलेंस खराब हो जाता है और दोनों कार से बाहर गिर जाते हैं। तभी Melina की बहन वहाँ आती है तो Melina डैनियल को बताती है कि ये उसकी बहन नहीं थी बल्कि Bianca ही थी और इतने में ही वो Bianca में बदल जाती है। वो ज़ोर ज़ोर से हंसने लग जाती है और डैनियल Melina को बताता है कि वो Bianca को सिर्फ आग से ही ख़त्म कर सकते थे, इसीलिए वो लाइटर निकालता है और Bianca पर फेंक देता है, जिससे कि उसकी बॉडी ख़त्म हो जाती है। लेकिन उसकी आत्मा Melina के अंदर आ जाती है और वो डैनियल को मारने लगती है। वो उस पर चाकू से अटैक करती है और उसके पैर काट देती है। Bianca डैनियल को बताती है कि वो चाहती है कि वो भी वही दर्द एक्सपीरियंस करे जो उसने करा था, इसीलिए वो Melina की बॉडी को एक कब्र में दफनाने लगती है। लेकिन तभी डैनियल वहाँ आ जाता है, Melina को Bianca से लड़ने के लिए कहता है। वो उसे अपनी सारी पुरानी अच्छी यादें याद दिलाता है, जिसके कारण Bianca Melina की बॉडी से बाहर निकल जाती है और तभी कब्र में आग लगने से Bianca हमेशा के लिए ख़त्म हो जाती है और Melina और डैनियल बच जाते हैं। अंत में वो हॉस्पिटल जाते हैं अपनी असली बेटी का पता लगाने। वो उसका पता ढूंढ लेते हैं और असली Flora उन्हें मिल जाती है और यहीं पर मूवी एंड हो जाती है।